हलो फ्रेंट्स मैं हूँ अन्हपुर्णा और आपका स्वागत है मेरे कीचन में आज मैं बनाने वाली बहुत ही स्पाइसी चेटनी हरी मिर्च की तो आये देखते हैं इसके लिए हमें किनकी चीजों की आवशकत है हरी मिर्च जीरा मुमफली कलिया पत्ति कुछलसुन की कलिय तेल, हिंग और तड़का लगाने के लिए जीरा, सरसो, सुखी लाल मिर्च सबसे पहले मैं सारी चीजों को भून लोगी मैंने रखाया कडाई कडाई जैसे गरम हो इसमें मैंने डाला है मुमफली ये टू स्पून है अगर आप तीखा कम चाहते हो तो आप 3 या 4 स्पून जैसे फन ले निकाल को सेन कड़ाई में एक स्पून ऑइल डाला है जैसे गरम हो इसमें मैं डाला लसून और एक स्पून जीरा एक यह फ्लेम पे 2-3 मिनट तक पकने रख दूँगी ताकि मिर्ची गल जाए, मैंने ढग दिया है, तीन मिनट बाद में चेक करें, मिर्ची काफी अच्छे से पक गई है, गल गई है और भुन भी गई है, अब मैंने निकाल रहे हो प्लेट में ठंडा करके मैं इने ग्राइंड क कर लिया है, यह ग्राइंड हो चुका है, अब मैं इसे निकाल रहे है, सर्विंग बाउल में, यह चटनी आप as a side dish भी खा सकते हो, सेंडविच के साथ खा सकते हो, रोटी, पराठा किसी के भी साथ खाओ, सिंपल प्लेन राइस के साथ भी यह बहुत अच्छा लगता है, अ अब मैं इसको डालूँगे चटनी के ऊपर, बस हमारा बहुती टेस्टी, स्पाइसी चटनी बनकी रेडी है, आप भी बनाएए, अगर अच्छा लगा हो, तो चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें, थैंक यू